हेलो, नमस्ते छात्रों। आज हम इस वीडियो में पल्लव राजवंश की उत्पत्ति एवं उनके मूल निवास स्थान के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, YouTube channel IndiaOldDays को यदि आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको परीक्षा से संबंधित इतिहास विषय की महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखिएगा, हमने अब तक इतिहास किसे कहते हैं, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, महावंश, महापद्म वंश और मौर्य वंश, इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली है। ठीक है, तो यदि आप लोगों को और भी अधिक जानकारी प्राप्त करनी हो तो आप बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप अच्छे से एग्जाम की तैयारी कर सकें। ठीक है, तो देखिए चलते हैं पल्लव राजवंश की जानकारी प्राप्त करने के लिए। दक्षिण भारत के इतिहास में पल्लव राजवंश का राजनैतिक तथा सांस्कृतिक दोनों ही दृष्टियों से अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है, परंतु दुर्भाग्यवश इस वंश की उत्पत्ति के विषय में विद्वानों के बीच अत्यधिक मतभेद रहा है। विद्वान जैसे कि बी.एल.राइस तथा वी वी वेंकैया नामक विद्वानों का मानना है कि पल्लव पह्लवों अथवा पार्थियनों से संबंधित थे, जो सिन्धु घाटी तथा पश्चिमी भारत में निवास करने के बाद सातवाहनों के पतन के दिनों में कृष्णा तथा गोदावरी नदियों के बीच स्थित आंध्र प्रदेश में घुस गए। उन्होंने तोण्डमण्डलम् पर अधिकार कर लिया। यहीं से कालांतर में उनका कांची पर अधिकार हो गया। विदेशी मतों के विपरीत K P Jaiswal, R Gopalan, D C Savarkar, Neelkanth Shastri, T V Mahalingam आदि विद्वान पल्लवों को भारतीय मूल का ही मानते हुए उन्हें प्राचीन भारत के भिन्न भिन्न राजवंशों के साथ संबंधित करते हैं। पल्लव अभिलेखों में उन्हें भारद्वाज गोत्रीय तथा अश्वत्थामा का वंशज बताया गया है। पांचवीं शताब्दी का तालगुंड अभिलेख उन्हें क्षत्रिय कहता है। ऐसा लगता है कि पल्लवों में उत्तर भारत के भारद्वाज गोत्रीय ब्राह्मणों तथा कांची के आसपास के राजवंशों के रक्त का सम्मिश्रण था। यद्यपि पल्लवों के राजनैतिक तथा सांस्कृतिक उत्कर्ष का केंद्र कांची था, परंतु वे मूलतः वहां के निवासी नहीं थे। उनका मूल स्थान तोण्डमण्डलम् में था। पल्लवों के पहले कांची पर नागवंशी शासकों का अधिकार था। नागों को परास्त कर उन्होंने कांची के ऊपर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। कालांतर में उनका साम्राज्य उत्तर में पेनार नदी से लेकर दक्षिण में कावेरी नदी की घाटी तक विस्तृत हो गया तथा कांची उनकी राजधानी बनी। अब देखिएगा महत्वपूर्ण तथ्य। इतना निश्चित है कि पल्लव राज्य की स्थापना उस समय में हुई जब सातवाहन राज्य खंड खंड हो गया था, अर्थात पतन हो गया था सातवाहनों का।
इस वंश द्वारा शासित प्रदेश पहले सातवाहनों के अधीनता में थे। यह माना जा सकता है कि पल्लव राज्य का संस्थापक पहले सातवाहनों द्वारा नियुक्त प्रांतीय शासक था और उसने अपने अधिपति की निर्बलता से लाभ उठाकर अपने को स्वतंत्र कर लिया था। पल्लव वंश की सत्ता का संस्थापक यह पुरुष संभवतः बप्पदेव था। कांचीपुरम में उपलब्ध हुए दो ताम्रपत्रों से इस वंश के प्रारंभिक इतिहास के विषय में अनेक महत्वपूर्ण बातें ज्ञात होती हैं। इन ताम्रपत्रों पर स्कंद वर्मा नाम के एक राजा के दान पुण्य को उत्कीर्ण किया गया है, जिसे एक लेख में युव महाराज्य और दूसरे में धम महाराजाधिराज कहा गया है। इससे सूचित होता है कि एक दान पत्र उसने तब उत्कीर्ण करवाया था जबकि वह युवराज था और दूसरा उस समय जबकि वह महाराजाधिराज बन गया था। उसने अग्निष्टोम, वाजपेयी अथवा अश्वमेध यज्ञों का अनुष्ठान कर अपनी शक्ति का उत्कर्ष किया और तुंगभद्रा एवं कृष्णा नदियों द्वारा सिंचित प्रदेश में शासन करते हुए कांची को अपनी राजधानी बनाया। पल्लव शासक देखिएगा। गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त ने दक्षिणी भारत में विजय यात्रा करते हुए पल्लव राज विष्णु गोप को भी आत्मसमर्पण के लिए विवश किया था। समुद्रगुप्त की यह विजय यात्रा चौथी सदी के मध्य भाग में हुई थी। कठिनाइयों यह थी कि कठिनाइयाँ यह थी कि पल्लवों के प्रारंभिक इतिहास को जानने के लिए उत्कीर्ण लेखों के अतिरिक्त अन्य कोई साधन हमारे पास नहीं है। इन लेखों में पल्लव वंश के राजाओं के अपने शासनकाल की तिथियाँ तो दी गई हैं, पर इन राजाओं में कौन पहले हुआ और कौन पीछे, यह निर्धारित कर सकना संभव नहीं है। पल्लवकालीन संस्कृति। का कांची के पल्लव नरेश ब्राह्मण धर्मानुयायी थे। यह काल ब्राह्मणों के उन्नति का काल रहा। पल्लव राजाओं का शासन काल नयनारों तथा अलवारों के भक्ति आंदोलनों के लिए प्रसिद्ध रहा। नरसिंह वर्मन प्रथम ने शिव की उपासना में कई मंदिर बनवाए थे। परमेश्वरम वर्मन प्रथम शिव का उपासक था। तो परमेश्वर वर्मन प्रथम वो शिव का उपासक था। उसकी उपाधि परम माहेश्वर थी। दक्षिण भारत में वैष्णव आंदोलन का प्रारंभ पल्लवों के राज्य से ही हुआ। ब्राह्मण ब्राह्मण मतानुयायी होते हुए भी पल्लव शासक धर्म सहिष्णु थे। उनके शासनकाल में बौद्ध तथा जैन दोनों मतावलंबियों को प्रश्रय मिला। कांची धार्मिक क्रियाकलापों का प्रमुख केंद्र था। कला एवं स्थापत्य, तो पल्लवों की कला स्थापत्य देखिएगा।
पल्लव शासकों के काल में कला तथा स्थापत्य की उन्नति हुई। वस्तुतः उनकी वास्तु एवं तक्षण कला दक्षिण भारतीय कला के इतिहास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। पल्लव वास्तुकला ही दक्षिण की द्रविड़ शैली का आधार बनी। दक्षिण भारतीय स्थापत्य के तीन अंग थे, देखिएगा कौन कौन थे? मंडप, रथ, विशाल मंदिर। अब देखिएगा पल्लवों की शैली कौन सी थी, स्थापत्य कला की शैली कौन सी थी? महेंद्र वर्मन शैली, मामल शैली और रथ निर्माण। ठीक है, तो देखिएगा महेंद्र वर्मन शैली, इस शैली में कठोर पाषाण को काटकर गुहा मंदिरों का निर्माण हुआ जिन्हें मंडप कहा जाता है। मामल शैली, इस शैली का विकास नरसिंह वर्मन प्रथम के काल में हुआ। तो मामल शैली का विकास किसके काल में हुआ, एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, वह है आपका नरसिंह वर्मन प्रथम। इसके अंतर्गत दो प्रकार के स्मारक बने, मंडप तथा एकात्मक मंदिर, ठीक है, जिन्हें रथ कहा गया। इस शैली में निर्मित सभी स्मारक मामल मामलपुरम, महाबलीपुरम में ही स्थित हैं। ठीक है, रथ निर्माण, रथ निर्माण में द्रौपदी रथ सबसे छोटा है, जिस इसमें किसी प्रकार का अलंकरण नहीं मिलता है। रथ मंदिर में धर्मराज रथ सबसे अधिक प्रसिद्ध है। इसे द्रविड़ मंदिर शैली का अग्रदूत भी कहा जा सकता है। इसी मंदिर पर नरसिंह वर्मन की मूर्ति अंकित है। इन रथों को सप्त पेगोडा भी कहा जाता है। ठीक है ना, सप्त पेगोडा के अंतर्गत निम्नलिखित मंदिर बन रथ बने, निम्नलिखित रथ बने, वो कौन कौन से? धर्मराज रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ, सहदेव रथ, गणेश रथ, वलयकुटई रथ और पीदरी रथ। राजसिंह शैली में गुहा मंदिरों के स्थान पर पाषाण, ईंट आदि की सहायता से इमारती मंदिरों का निर्माण कराया गया। सौर मंदिर इस शैली का प्रथम उदाहरण है। कांची के कैलाशनाथ मंदिर, कैलाशनाथार मंदिर का कार्य नरसिंह वर्मन द्वितीय के समय में प्रारंभ हुआ तथा महेंद्र वर्मन द्वितीय के समय में इसकी रचना पूर्ण हुई। गोपुरम के प्रारंभिक निर्माण का स्वरूप सर्वप्रथम इसी मंदिर में देखने को मिलता है। बैकुंठ के प्रारंभिक निर्माण का स्वरूप परमेश्वरम वर्मन द्वितीय के समय में हुआ था। यह भगवान विष्णु का मंदिर है। नंदी वर्मन शैली के अंतर्गत छोटे-छोटे मंदिरों को का निर्माण हुआ। तो देखिए, हमने इस वीडियो में पल्लवों के बारे में जानकारी प्राप्त की और जो इनकी स्थापत्य कला ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो एग्जाम की दृष्टि से आप यदि तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।